कि इन सरकार ने किसानों के हित के लिए तीन क्रिशी कानून लागू करने के बाद से ही किसानों द्वारा इसको काला कानून बता कर लगातार प्रदर्शन करने का काम कर रहे हैं वाई किसानों के नेता कही जाने वाले राकेस टिकैर भी किसानों के समर्धन में खड़े हैं और उतरप्रदेश में होने वाले विधान सबचिनाओ को देखते हुए कृशी कानून के माध्यम से सरकार को घेड़ने का काम कर रहे हैं इसी को देखते भारती जंदापाटी किसानमोडशा के दवारा किसानों के हिद में कृषी कानून बताकर किसानों को लुभाने के ले किसान ट्रैक्टर रैली का आयोजन किया जा रहा है जिसकी शिरुबात मौउ जिले से की जा रही है जो सोनी थापा के मैदान में 200 ट्रैक्टर रैली निकाल कर कलेक्टर परिसर में पहुचेगा जिसकर सुभारम किसान मोर्ची के प्रदेश अध्याक्ष कमलेश्वर सिंग जी के द्वारा किया जाएगा वाई ट्रैक्टर रैली को देखते हुए भारी संक्या में पुलिस बल की तैनाती भी दी गई है मौ से समध अता कमलेश कुमार पाल की रिपू जिसका उद्गाटन जनपद महुद से हो रहा है और समापन जनपद वीनोर में तीज तारीक होगा है हमारा यह असपर्ष्ट कहना है कि किसानों के बीच कोई नाराज़गी नहीं है इसको न तो किसानों का समर्षन प्राफ्त है न जनता का समर्षन प्राफ्त है यह कुछ ऐसे असंतुष्ट लोग हैं जो इस सरकार से हमेशा परादित हुए हैं विपध्ष के लोग जो चार सालों तक आइसोलेशन सेंटर में रहने काम किये हैं जो मुद्दा विहीं थे जो चार वर्षों तक जनता के मुद्दों के लेकर सरक पर नहीं आये यह ऐसे लोग किसान आंदोनन के नामपव इसके कंधे पर बंदुग रहकर बोली चलाने का कुछित प्रयास कर रहे हैं जिसको प्रदेश की जनता ठीक से जांती है समझती है इसलिए किसान आंदोनन को जनता का किसान आंदोनन कर रहे हैं अभी आप लोग बहुत दिनों से कभर कर रहे होगी जैसे निरंकारी एक सक्टन में जैसे जैगुर्देव है भारती जनता पार्ती एक आंग्रेशन सबक कि निकिसान युनियन के उक्ता अधिकारी हैं नकि आंकिसान आंकिसानों का किसी भी प्रकार कर सबस्तन किसान आंदोनन को प्राप्त नहीं है